सवाल लंबर पेट में गैस के दस से चुटकारा पानी के लिए क्या करें? अगर आपके पेट में गैस के कारण दर्द हो रहा है तो इससे चुटकारा पानी के लिए आप हरे पुदीने की पाच्छे पत्ये लें और उन्हें काले नमक के साथ दिये दिये जवागर खाएं इससे आपके पेट में बनी गैस पास हो जाएगी और आपको दर्स से राहत मि लेगी इसके अलावा गैस के कारण पेट में होने वाले दर्द को दूर करने में अजवाईं साहिक हो सकता है इसके लिए आप एक बटा चार चमच अजवाईं के पीच को गुनगुने पानी के साथ खा लें और बायहाद की तरफ करवट लेकर कुछ देर के लिए लेग जा में पास दककर सो जाए इससे आपको पेट में 10 से तरह रहाद मिलेगे सवलमब दोसिर में 10 से चुटकारा पानी के लिए क्या करना चाहिए दृसर अद्रक कई तरह की बिमारियों के लिए रामवड साबित होता है चाहे आपके गल्रासो पेट में दर्द हो या फिस तर्मे देता है यही नहीं माईग्रेंट से जुड़ी समस्या हो तो भी अद्रक का सेवन करने से वह दूर हो जाता है इसके अलावा सिर में दर्ध है तो पुदीने का रस बहुत ही फाइदा पोचाता है पुदीना मेधोन और मेथाल के पर्मू के एलिमेंट्स आपको सिर्दस से तत सिर्दत के लिए प्राकतिक इलाज है मजबूत सुगंदी जड़ी बूटियर से मास्पेशियों को भी मजबूत करता है यहीं सिर्दत का कारण बनता है इसका सेवन करने के लिए एक कप पानियों को उबाले और उसमें तुल्सी के कुछ पत्ते डाले कुछ देर तक उबाल करते हैं यदि आप पूरी रात पाटी करता है अगली सुबह अत्यदिक सिर्दत होता है तो एक गिला सेव का सेवका का काड़ा पीए सवालन बतीन पेट में कबसे चुटकारा पानी के लिए क्या करना चाहिए दसक कबज होने पर सबसे पहला काम करें कि पानी भरपूर मात चनादाल इत्यादीर किछड़ी खाना रात के भोजन के लिए सबसे सही विकल्प है रात का भोजन करने के तुरुदबा सोने ना जाए बलकि कम से कम 30 मिर्ट धीमी गती से वाक करें सुबह सबेरे उटने के बाद खाली पेट एक किलस गुंगोने पानी में काला नमक और न दोए ऐसे करने से आपको काफी राहत मिल सकती है इसके अलावा सरसो के बीच के इस्तमाल से आप हाथ दर्द में काफी राहत पा सकता है इसके लिए आपको सरसो के बीच को पीस कर इसे गरम पानी में मिलाना होगा इसके बाद इस पानी से आपको अपने हाथों की सिखाई क करनी चाहिए इसके अतिल लोंग और इसका तेल कई बिमारी को दूर करने में काफी प्रभावी साबित होता है लोंग के तेल का इस्तमाल तो आपने दातों के दर्द में किया ही होगा लेकिं यदि आप इसके तेल से हातों पर मालिस करें तो आपके हातों की मासपेसियों को का पापी रहात बिलेगा इसके साथ ही पानी से भरे दो बतले एक में ठेंडा पानी भरे और दूसरे में गरम पानी अब प्रतेग 15 से बीस सेकंड के अंतरा पर दोनों बतलों से हाथों की सिकाय करें तीन चार बार इस परियोग को करने से आप काफी कम होगा सबाल नमबर पास सीने में जलन से चुटकारा पाने के लिए क्या करना चाहिए तरह सीने में जलन या फिर हाथ बंड की परेशानी होने पर आप अद्रक का इस्तवाल कर सकता है अद्रक में एंटी वाइरल एंटी इंफिलिमेंटरी और एंटी अक्सिडेंट इकुरू पाया जा सकता है इसके लिए सौप का नियमित रूप से सेवन करें इसके अलावा सौप की चाही या फिर दूद में मिक्स करके भी इसका सेवन किया जा सकता है इसके अतित हाथ बंड की शिकायत होने पर ठंडा दूद आपके लिए फायदे बंद हो सकता है इसके लिए दूद मे हट्टी डाकार अपच की परिशानी दूर होगी सवालनबच है दातों के दात से छुटकारा पानी के लिए क्या करना चाहिए दरसल अगर आपके दात या डात चीस रहे हैं जंजाट हो रही है या फिर हलका हलका दध हो रहा है तो आप अपनी रसोई से एक लॉंग लेकर उसे उस दात या डाल के 20 चावा दें जिसमें समस्या हो रही है ऐसे करने से आपका दात दत कुछी मिंटों में ठीक हो जाएगा और आप अराम से अपने दूसरे काम कर पाएंगे इसके अलावा गरम पानी की सिकाई से भी दात दत में अराम मिलता है इसके लिए आप एक गिलास पानी गरम कर ले और उसमें आदा चम्मन नमक मिला ले इस तरह आप दस्ते 15 मिर्ट तक सिकाई कर सकते हैं आपको तुरां तराम मिलेगा इसके अति यदि आपके घर में या आसपस कही अमरूद का पेड़ है तो दात में दाध होने पर आप उस पेड़ से नए और साफ पत्ते तोड़ ले इन पत्तों को दूल कर साफ करें और फिर धिर धिर जबाएं इनसे दाध दाध में रहाद मिलती है और दाध के सूजन कम होती है दाध दाध दूद करने के लिए आप हिंग का उपयोबी कर सकते हैं आप आदा चमच हिंग लेकर इसे नीमू के रस्पे मिलाकर पेड़ तयार करें इस पेड़ को बहुत हलका सक गरम करें और फिर उस दाध पर लगा ले जिसमें दाध हो रहा है आपको तुरंट अराम मिलेगा सवाल लंबा साथ गले में दस से छुटकारा पानी के लिए क्या करना चाहिए दसक गले में दाध की समस्या से रहाद पानी के लिए सबसे अच्छा और असान तरीका नमक के पानी से गरारा करना है नमक का पानी एंटिसेप्टिक की तरह काम करता है और जमें वल्गम को बहा निकालने में मदद करता है इससे कफ कम होता है और सूजन से भी जल रहात मिलती है गले के दस से रहात पानी में नीमू रहात देता है एक कब गरम पानी में आदा नीमू निचोड़कर गरारे कर सकते हैं आदे नीमू में नमक और कालमिस डाल कर चाड़ सकते हैं इसके अति एक गलास गरम पानी में एक चम्मा छल्दी मिलाएं इस मिस्वन को खाली पिर सुबा दीरे दीरे पियें इसके एंटिसेप्टिक गुण सूजन कम करते हैं इसके साथी लहसून में सूजन कम करने वाले एव एंटिसेप्टिक गुण पाये जाते हैं इससे गले में दर्द का इलाज होता है इसके अलावा अगर आप अनार असानी से किसी भी बजासे खरी सकते हैं यह गले में दर्ध होने पर लाब पोचाता है अनार के रसकर सेवन करने से गले की दर्ध वे सूजन कम हो सकती है